नागरिकता संशोधन कानून लागू होने के बाद हर जगह से मिलीजुली प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं। एक तरफ भाजपा इसे ऐतिहासिक फैसला बता रही है तो दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो जगह-जगह इसका विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जब से CAA कानून लागू होने के बाद इसके बाद एक तरफ अगर भाजपा का देखा जाए तो वो उसे ऐतिहासिक फैसला बता रही है, लेकिन दूसरी तरफ जो है लोग विरोध प्रदर्शन पर उतर आए हैं। खासकर अगर मुसलमानों की बात की जाए तो मुसलमान जो है इसका विरोध जता रहे हैं कि हमें अपना नागरिकता का प्रमाण देने की क्या जरूरत पड़ गई। और उसके बाद जो है हम इस पे आज तक लिखता है, हम उसको आपको पढ़ के सुना देते हैं। नागरिकता संशोधन कानून यानी CAA देश भर में लागू हो चुका है। एक दिन पहले 11 मार्च ही केंद्र की MODI सरकार ने इसे लागू करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। संसद के दोनों सदनों में बिल पास होने के बाद भी पिछले 4 साल 2019 से ये कानून लागू नहीं हो पा रहा था, लेकिन सोमवार को इसे लागू कर दिया गया। CAA लागू होने के बाद देश भर से मिलीजुली प्रतिक्रियाएं आ रही हैं, क्योंकि ये जो कानून है 4 साल से जो एक तरफ अटका हुआ था, उसके बाद इसे भाजपा ने लागू किया है, तो भाजपा इसे ऐतिहासिक फैसला बता रही है। लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो मुसलमान जो है विरोध प्रदर्शन जता रहे हैं और साथ ही साथ कुछ लोग जो हैं इसके समर्थन में भी हैं, लेकिन जो कुछ लोग जो इसका विरोध प्रदर्शन जता रहे हैं उनका सीधे तौर पर ये कहना है। लेकिन दूसरी तरफ जो लोग इसका विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं वोट बैंक लेने की राजनीति बता रहे हैं भाजपा को कि जिस तरीके से उन्होंने बोला है सबको नागरिकता दी जाएगी, जो 31 दिसंबर 2014 से पहले वाले जो नागरिक आए हुए हैं देश भर से, बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो या और जगहों की बात कर लें, वहां से आए, उनको नागरिकता देने की जो है भाजपा सरकार ने इस चीज में बताया कि उनको नागरिकता दी जाएगी। लेकिन उसके बाद जो है सीधे तौर पर जो लोग इसका विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि उन्होंने वोट बैंक की राजनीति या वोट बैंक कह सकते हैं, वोट कार्ड खेला है एक तरफ, क्योंकि अगर उनको नागरिकता दे दी जाती तो सारे वोट जो है भाजपा सरकार के हित में जाएंगे। और उसके बाद अगर देखा जाए, अगर हम रोजगार की बात करें, जहां पे अगर रोजगार देने की बात आती है तो भाजपा सरकार कह रही थी कि जनसंख्या बहुत ज्यादा है तो कहां से रोजगार दिया जाएगा। लेकिन उसके बाद अगर नागरिकता देने की बात है, जो दूसरे जो जगह से लोग आके भारत में बस रहे हैं उनको नागरिकता दे रही है, अब क्या जनसंख्या में फर्क नहीं पड़ेगा? अब क्या जनसंख्या बढ़ नहीं रही है? फिर इन लोगों को जो दूसरे लोगों को नागरिकता दे रहे हैं, क्या उनको अब फिर उनको रोजगार कहाँ से देंगे ये लोग? अ, अगर कल की बात करें, CAA न्यूज सीएम का अल्टीमेटम प्रदर्शन करने पर होगा एक्शन। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा ने CAA का विरोध करने वालों को सुप्रीम कोर्ट जाने की सलाह दी है। उन्होंने कहा है कि सड़कों पर विरोध प्रदर्शन करने से कोई हल नहीं निकलेगा। CAA पर कानून पहले से ही संसद से पारित हो चुका है। उन्होंने यह भी चेतावनी दी है कि यदि राजनीतिक दल बंद का आह्वान कर दिया आह्वान करते हैं तो उनका रजिस्ट्रेशन रद्द किया जा सकेगा। जिस तरीके से सीएम, जो असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा, वो सीधे तौर पर लोगों से ये कह रहे हैं कि आप जो है सड़कों पे प्रदर्शन ना करके सीधा सुप्रीम कोर्ट जाए, क्योंकि सड़कों पे प्रदर्शन करने से कोई हल नहीं निकला। अगर हम आपको पहले की बात है, जिस तरीके से महिलाएं, पहलवान, बेटी, किसान जो हैं, जो फौजी हैं, जो सीमा पे रह के, हमारी सरहद पे रह के सुरक्षा करते हैं, उन सब का जो है प्रदर्शन चल रहा है। क्योंकि जो सड़क पे रहने से जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं उनका कोई हल भाजपा सरकार नहीं करते। सीधे तौर पर वो लोग कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जाइए, तभी लगता है कुछ फैसला आगे आपके हित में आएगा। उसके बाद शाहीन बाग जामिया नगर में पुलिस का फ्लैग मार्च। CAA लागू होने के बाद लगातार जो है लोग विरोध प्रदर्शन जता रहे हैं। एक और जगह जो है शाहीन बाग जामिया नगर में पुलिस का फ्लैग मार्च। CAA लागू होने के बाद दिल्ली के कई हिस्सों में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। अर्धसैनिक बलों के जवानों ने उत्तर पूर्वी हिस्से शाहीन बाग, जामिया नगर और अन्य संवेदनशील इलाकों में रात्रि गश्त और फ्लैग मार्च किया है। बता दें कि जब 11 दिसंबर 2019 को संसद में CAA बिल पारित किया गया था, तब दिल्ली सहित पूरे देश में विरोध प्रदर्शन हुए थे। इसमें 2019-2020 में भी महीनों तक CAA विरोध प्रदर्शन हुए। जामिया मिलिया इस्लामिया और शाहीन बाग इस आंदोलन का केंद्र था। 2020 की शुरुआत में इस मुद्दे पर शहर के पूर्वोत्तर हिस्सों में सांप्रदायिक दंगे हुए थे, जिसमें जिसमें तिरपन लोग मारे गए और 500 से अधिक घायल हो गए थे। मतलब आप सोचिए 2019 और 20 की अगर बात करें तो इसमें भी लगातार जो जो मेन जो इनके जो विरोध प्रदर्शन करने वाले थे वो जामिया के लोग थे और उसके बाद जो है आंकड़ा अगर हम आपको बताएं तो तिरपन लोग जो है मारे गए थे, सांप्रदायिक दंगे भड़के थे और उसके बाद 500 से अधिक लोग घायल हुए थे। तो अब सोचिए जो ये CAA कानून है जो MODI सरकार ने लागू कर दिया है, तो अब सोचिए कितने सांप्रदायिक दंगे भड़के जाएंगे, कितने लोग घायल होंगे और कितने लोगों की मौत होगी। इस पे लगातार जो है लोग एक्स पे पोस्ट करते हुए लिख रहे हैं कि काला कानून है, इसको वापस लिया जाए, इसको पारित करके शायद कहीं ना कहीं MODI सरकार वोट बैंक की राजनीति कर रही है, वोट हासिल करने के उसमें है। क्योंकि अगर कहीं ना कहीं रोजगार की बात करें और जो और भी चीजें हैं, स्वास्थ्य की बात करें, उस पर जो MODI सरकार है ध्यान नहीं देती है। 2024 के चुनाव से पहले शायद ये कहीं ना कहीं वोट बैंक की राजनीति कर रही है। CAA कानून लागू होने के बाद एक्स पे पोस्ट करके वाजिद खान लिखते हैं, CAA काला कानून है। अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में तीन करोड़ से ज्यादा अल्पसंख्यक हैं, मजहब की बुनियादी पर इन लोगों को नागरिकता दी जाएगी। इसमें भारत में भुखमरी, बेरोजगारी और बढ़ेगी। मतलब सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि अगर जो बाहर के जो लोग हैं उनको भी नागरिकता दी जाएगी तो बेरोजगारी और भुखमरी वैसे ही चरम सीमा पर है भारत में अगर देखा जाए। अगर इन लोगों को भी नागरिकता दी जाएगी तो उसके बाद जो है बेरोजगारी और जो भुखमरी है वो भी दोबारा और बढ़ेगी और ज्यादा बढ़ते हुए दिखाई देगी। इसके बाद एक और चीज वाजिद खान लिखते हैं कि पहले कागज संगी दिखाएंगे, मतलब डीएनए रिपोर्ट आखिर ये औलाद भारतीयों की है भी या फिर अंग्रेजों की। सीधे तौर पर वाजिद खान जो है आरएसएस को टारगेट करते हुए बोल रहे हैं कि पहले कागज जो है संगी दिखाएंगे। उसके बाद इस पे आज तक लिखता है कि पाकिस्तान के लोगों को सरकारी पैसे पर भारत में बसाया जाएगा, CAA पर बोले अरविंद KEJRIWAL. सीधे तौर पर अरविंद KEJRIWAL ने भी CAA पर ही बोला है MODI सरकार को घेरते हुए। टीके भी इस पे लिखता है, CAA लाने का असली कारण ये है कि MODI सरकार का ताकि पाकिस्तानियों, बांग्लादेशियों और रोहिंग्या को कानूनी नागरिकता देकर सुविधाएं और सुरक्षा दी जा सके और फिर चुनाव में अपना फायदा साधा जाए। वाह MODI जी वाह। सीधे तौर पर MODI को बोल रहे हैं कि ये इन्होंने चुनावी जो जुमला खेला है इस तरीके से नागरिकता देके वोट बैंक में बार बार बोल रही हूँ, वोट बैंक हासिल करने के लिए 2024 के चुनाव से पहले इस तरीके की राजनीति कर रही है भाजपा सरकार, ताकि जो तमाम वोट है जिन जिनको वो नागरिकता देगी वोट उनके हाथ में होंगे। इस पे ओवैसी लिखते हैं, संघियों को 2 करोड़ नौकरियां नहीं मिली मगर इनको अपने कागज लेकर लाइन में खड़े होने का शौक है। 2019 में चौकीदार से प्यार हुआ था और अब शायद रद्दी वाले को दिल दे दिया, जब देखो तब कागज मांगते रहते हैं। उसके बाद इसमें रिमशा फातिमा लिखती हैं कि CAA के मुद्दे पर चीफ बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। असदुद्दीन ओवैसी ने यह भी कहा है कि वो इस काले कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। मतलब ओवैसी सीधे तौर पर ये बोल रहे हैं कि जो काला कानून है CAA जो लागू किया गया है, शायद कहीं ना कहीं लोगों के विरोध में ये कानून लागू किया गया है और जो इसको लेकर, जो इस कानून को लेकर ये काला कानून बताया जा रहा है, इस कानून को लेकर वो सीधे सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। उसके बाद हमने इस, आपको पूरी वीडियो में बताया कि किस तरीके से CAA लागू हुआ है। 4 साल बाद जो ये CAA लागू किया गया है और इसके बाद बीजेपी इसे ऐतिहासिक फैसला बता रही है। कई लोग इसका जो है समर्थन करते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि उन लोगों को नागरिकता मिल जाएगी, लेकिन जो है इसमें मुसलमानों का कहीं ना कहीं नाम नहीं लिया गया, तो मुसलमान जो है इसमें विरोध प्रदर्शन जताते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस पूरी वीडियो में आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।